नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके फेवरिट शो आरोग्य मंत्र में मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त नीर्चा दोस्तों हम चाही कितना भी अवाइड कर ले लेकिन जब भी हम बाहर जाते हैं कुछ न कुछ ऐसा उल्टा सीधा खा लेते हैं चिसकी वज़े से हमें स्टमक इन्फेक्शन या कोई अन्य छोटी मोटी समस्या हो जाती है आखिर चाट पकोडी समोसे गोलगप पे किसे नहीं पसंद तो आएए बातचीत करते हैं हमारे आयुरवेदा गुरू डॉक्टर प्रताप चुहान से और जानते हैं कि कैसे बच सकते हैं हम इन इन्फेक्शन से और इससे पहले मैं शुरुआत करूं हमारे शो की मैं याद दिलाना चाहूंगे आप सभी को जी हां हमारा नंबर आप तो आप सब को याद भी हो गया होगा वो है 0129 4040404 आप इस नंबर पे कॉल कीजिए अपना नंबर रिजिस्टर कराए जीवा के एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स आप से बातचीत करेंगे और आपको देंगे आपकी प्रॉब्लम का आयरवेदिक सल्यूशन डॉक्टर साब नमस्कार आपका स्वागत है हमारे शो में और आज हम आपसे जानेंगे स्टमक इंफेक्शन के बारे में जो की आए दिन कभी ना कभी किसी को होता रहता है और जादातर इसकी शुरुवात देखी जाती है उ नमक इंफेक्शन तो एक modern science का शब्द है लेकिन आयरवेद में वो कौनसी मूल उसकी है जड़ क्या है जिसकी वज़े से infection हमारे पेट में आपसे जानेंगे रूट कॉज आईए हम सबसे पहले बात करते है हमारे शो के पहले कॉलर से जो हमसे जड़ चुके है नमस्कार जी हां जी वेलकम टू आरोग्या मंत्र अपना नाम बताएगे तो कहां से बोल रहा है लगनों से अच्छा पूछी दॉट्टर साब से अपना प्रेशन अवारे हमें से के जी दिमांगी टेंसन आप चार ताल से बना रहता है अच्छा तो क्या होता है उसमें प्रोब्लम क्या से अच्छा तो वह जादा नेगेटिव सोचती है और ऐसा तो नहीं है कि जैसे दिन बर वह हाथ साफ करती रहें सफाई करती रहें इस तरह का कुछla ऐसा नहीं लेकिन उनका जो है माइंड में स्ट्रेस जादा रहता है टेंशन जादा रहता है तो क्या इलाज कर रहे हैं आराम तो जब दबा खाती तो आराम नहता है, फिर बाद में वैसी हो जाता है, देखिए मन जो है हमारा, उसको थोड़ा मन को शक्ति देने के लिए, या जो मानसिक रोग हैं जिसको कि आप कह रहे हैं कि उनको थोड़ा सा टेंशन रहती है, या मन उनका एक जगे रुखता न समोगुन और रजोगुन को कम करना है, यानि कि ऐसे भोजन उसको ना खिलाए जाए जाए जो बहुत ज्यादा तीखे हैं, बहुत ताजे नहीं है, मिर्ची विर्ची ज्यादा डली है या कही बारी जो आजकल का भोजन जो होता है, जो फ्रीज में रखा है, दो-तिन दिन जो नहीं खिलाना है, उनको जो है ताजा साफ स्वच भोजन, सात्विक भोजन जिसको कहते हैं, चाहे कॉफी भी बहुत जादा ना पिये, नॉन वैस बिलकुल नहीं खाना है, कोई भी मीट मच्छी अंडा वगरा नहीं खाना है, दूसरी सात्विक आहार, दूसरा उनका जो लाइफ स्टाइल भी जो है, एक रूटीन बनाई है, सुबह उटकर के नहाना, धोना, थोड़ा, मेडिटेशन करना, पूजा पाट करना, योग प्रोनायम करना, कुछ इस तरह की चीजों में उनका वो थोड़ा से एक रूटीन बनाए, यह सुबह उठके अत्रायम को स उसमें लगाना है, और लखनों में आयरुवेद की हमारी जीवा की क्लिनिक भी है, तो वहां जाकर के डॉक्टर से एक बार मिलवा करके कुछ आयरुवेदिक और भी उनको जरूर दिलवाई है, बहुत सारी आयरुवेद में और जो मानिशिक विकारों पर अच्छा काम करत और वो जरूर ठीक होंगी, हमारी कामना आपके साथ है, धन्यवाल, शी डॉक्टर साब, तो क्या-क्या कॉज़ेद आप बता रहे थे हमें स्टमक इंफेक्शन के, तो सबसे बड़ा कॉज है आम, आम यानि के वो ऐसा एक विशेला पदार्थ जो हमारी छोटी आत में बनत है क्योंकि जब खाना जो पूरी तरह से नहीं पचेगा हमारा तो आम बनेगा, आम जब हमारे digestive system में रहेगा, तो तब वहां पर कोई भी infection, bacteria, virus या कोई चीज़ वहां grow करेगी, वो उसका growing medium है, जिसमें वो पनपते हैं, आम अगर नहीं रहेगा, तो एक बार को आपने कुछ ऐसा गलत सलत भी खाया, वहां गया, virus bacteria अगर उसमें है भी contaminated food अगर है, तो वो क्योंकि आम वहां नहीं है, तो वो grow नहीं करेगा, वो बाहर निकल जाता है body के, इसलिए आपने देखा होगा कि एक contaminated food, तीन लोग खाते हैं आपके घर के, एक को infection होता है, दो को नहीं हो तो जिसके अंदर आम मौजूद है, या जिसका system अलरी एक तरह से वहां पर एक medium मौजूद है, उसको ये infection पकड़ता, अब ये आम बनता क्यों है, यानि कि हम क्या कहना चाहरे है, कि infection का मूल कारण है आम, और आम क्यों बनता है, over heating से, बहुत जादा गरिस्ट भोजन खाने से, बहुत जादा जो है, तलाब होना खाने से, या ऐसे भोजनों को आपस में मिला के खाना जो एक दूसरे का विरोध करते हैं, विरोधार जिसको हम कहते हैं, बहुत जादा प्रोसेस्ट फूड खाना, बहुत जादा जंक फूड खाना, fruits वगरा कम खाना, vegetables, salad वगरा बिल का दर्शे को आप कहीं मत जाएगा, हम आपके सामने फिर से हाजिर होंगे इस भ्रेक के बाद,